हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल GAUR Classes पर। GAUR Classes यानी मैथ्स भी एंड मस्ती भी। तो बच्चों Financial Mathematics को कंटिन्यू करते हैं। जो चैप्टर आपका इसमें चैप्टर चेंज हो जाता है। जो अभी तक हमने Financial Mathematics का जो पोर्शन किया था वो चैप्टर नंबर 12 था, जिसमें हमने Perpetuity, Sinking Fund और EMI का कंसेप्ट पढ़ा। अभी जो Chapter 13 है इसके अंदर अब रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, CAGR और Effective Rate of Return और Depreciation, ये चार टॉपिक हमारे पास हैं। तो ये चारों टॉपिक हम करने वाले हैं। आज की जो क्लास होगी उसमें हम करेंगे nominal rate of return. आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि अगर आप क्लास ट्वेल्थ की तैयारी कर रहे हैं और आप अपनी प्रिपरेशन को और अच्छा करना चाहते हैं, बूस्ट करना चाहते हैं, एग्जाम के अंदर मार्क्स बहुत अच्छे लेकर आना चाहते हैं, तो उसके लिए आप हमारा क्रैश कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। क्रैश कोर्स आपको क्यों ज्वाइन करना चाहिए? क्योंकि क्रैश कोर्स के अंदर हमें लिमिटेड टाइम के अंदर आपका पूरा syllabus कंप्लीट कराएंगे। तो अप्रोक्सीमेट 40 डेज का ये कोर्स है, जिसके अंदर हम पूरा syllabus कवर करेंगे with basic concepts, with important examples, और उसके लास्ट में फिर हम Sample paper प्रैक्टिस भी करेंगे। तो एक कंप्लीट पैकेज है जो आप यहाँ पर आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो ज्वाइन करने के लिए सिर्फ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना या आप GAUR Classes app download करेंगे, वहाँ पर कोर्स सेक्शन में आपको दिखाई दे जाएगा क्रैश कोर्स, उसके बाद आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो हम बात करते हैं जो हमारा टॉपिक है आज, nominal rate of return. अगर nominal rate of return की बात मैं मतलब बिल्कुल सिंपल वर्ड्स में करूं, बाद में फार्मूला वार्मूला पे बाद में आएंगे कि nominal rate of return है क्या। Nominal rate of return या डिक्लेयर्ड रेट ऑफ रिटर्न या स्टेटेड रेट ऑफ रिटर्न, इन सब का मतलब क्या सेम है। ठीक है, क्या मतलब है इनका? जैसे अब कह रहा है कि नॉमिनल रेट या डिक्लेयर्ड रेट या स्टेटेड रेट, मतलब जो रेट आपको बताया जा रहा है, जो रेट आपको बताया जा रहा है कि भाई इस पर ये रिटर्न आपको मिलेगा। फॉर एग्जाम्पल मैं अगर कहूँ कि आपने कोई इन्वेस्टमेंट स्कीम में आपने पैसा डाला, आपने कहा कि भाई मैं 1 लाख रुपए इन्वेस्टमेंट स्कीम में डाल दूंगा, लेकिन इस पर मुझे रिटर्न क्या मिलेगा? क्योंकि जब तक भैया रिटर्न नहीं मिलेगा ना, कुछ वापस नहीं मिलेगा, पैसा हम क्यों डालेंगे, सीधी सी बात है। तो रिटर्न तो हमें चाहिए चाहिए। तो अब जो फाइनेंशियल एडवाइज़र है उसने कहा कि जो रिटर्न जी आपको इसमें दस परसेंट का रिटर्न आपको मिलेगा, गारंटीड मैं बता रहा हूँ अपनी तरफ से। आप भी खुश हो गए भैया, चलो 1 लाख रुपए आप लगा रहे हो तो आपको एक साल के अंदर या जो भी टर्म वो बताएगा आपको कि भाई उसमें आपको दस परसेंट का आपको फ़ायदा हो जाएगा। दस परसेंट का मतलब हो गया सीधा सीधा कि आपको भाई दस हज़ार का फ़ायदा वहाँ पर होने वाला है। ठीक है, 1 लाख रुपए आपने लगाया और दस परसेंट के हिसाब से आपको दस हज़ार रुपये का वहाँ पर फ़ायदा हो गया, आप खुश हो गए। अब लेकिन जो ये क्या हुआ आपके पास दस परसेंट क्या हुआ यहाँ पर स्टेटेड रेट ऑफ रिटर्न हो गया जो उसने बताया। ठीक, अब उसने कहा कि जो फाइनेंशियल एडवाइज़र है उसने कहा कि भाई सर आपको फ़ायदा तो हो रहा है, लेकिन उसमें से मेरा भी तो कुछ शेयर बनेगा ना, मैं आपको एडवाइस दे रहा हूँ तो मेरे को भी तो कुछ चाहिए ना। ठीक है, तो आपने कहा कि हाँ भाई तुम्हारी फीस क्या है? कि सर दस हज़ार का फ़ायदा होगा ना आपका, तो एक हज़ार तो मेरा बनता ही है कम से कम।
आपने कहा चलो भाई ठीक है भाई कि दस हज़ार हमें मिलेंगे, एक एक हज़ार इसको दे देंगे, बता तो यही रहा है कि कौन से फंड में लगाना है क्या है। तो अब आपको जो एक्चुअल फ़ायदा हुआ वो कितना हुआ, आपको दिख तो दस हज़ार रुपये रहा है, लेकिन जो आपको एक हज़ार रुपये फीस भी तो देनी है, तो आपको वो फ़ायदा रह गया नौ हज़ार। यानी अगर हम बात करें एक्चुअल जो रिटर्न है आपको वो मिलेगा नाइन परसेंट का, ना कि टेन परसेंट का। तो जो Effective rate of return की बात, बात जो हम बाद में करेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, Effective rate of return, तो वो हमारा यहाँ पर नाइन परसेंट है। जो nominal rate of return है, यानी जो आपको बताया गया है, जो स्टेटेड है, जो डिक्लेयर्ड है, जो उसमें लिखा गया है कि, कि आपको दस परसेंट का फायदा होगा, वो होगा nominal rate of return. तो ये दोनों में बेसिकली फर्क होता है, ठीक है। और यहाँ पर जो हम क्वेश्चंस करने वाले हैं, अभी nominal rate of return वाले ही क्वेश्चन करने वाले हैं, मतलब सिंपल आपको रिटर्न निकालना होगा। इफेक्टिव वाला जो पार्ट होगा वो हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर कवर करेंगे। अब रेट ऑफ रिटर्न निकालने का आपको फ़ायदा क्या है, वो मतलब फार्मूला क्या है। तो रेट ऑफ रिटर्न निकालने का फार्मूला आपको सीधा सीधा ये देखना है कि आपको कितना प्रॉफिट हो रहा है, कितना लॉस हो रहा है, ठीक है। नेट प्रॉफिट या नेट लॉस, लॉस होगा तो माइनस में चला जाएगा, ठीक है, प्रॉफिट होगा तो फायदे में, उसमें प्लस में चला जाएगा। तो जो भी आपका नेट प्रॉफिट होगा या नेट लॉस होगा वो आपको ऊपर रखना है और डिवाइडेड बाय टोटल रिटर्न आपको जो टोटल आपने इन्वेस्टमेंट करी है वो आपको नीचे रखनी है, इनटू में कर देना हंड्रेड। जैसे अभी हम बात कर रहे थे कि आपको भाई इन्वेस्टमेंट पर टेन थाउजेंड का फ़ायदा हो रहा है, आपने इन्वेस्टमेंट कितनी करी है, आपने इन्वेस्टमेंट करी है वन लाख, तो इसका आपको रिटर्न निकालना है भाई कितना रिटर्न बनेगा। तो यहाँ से हम इसको कैंसिल कर देते हैं और यहाँ से आप इसको कैंसिल कर देते हो, तो आपको इसमें फ़ायदा हो गया कितना जी, एक परसेंट का। एक परसेंट का फ़ायदा कैसे हो गया। तो अभी हमने जैसे देखा कि हमें जो फ़ायदा हुआ था वो था टेन थाउजेंड का, और हमने जो पैसा लगाया था वो लगाया था एक लाख। परसेंटेज में निकालने के लिए आप इसको हंड्रेड से कर देंगे मल्टीप्लाई, तो यहाँ से दो जीरो ये कैंसिल हो गई और तीन जीरो ये कैंसिल हो गई, तो आपका जो रिटर्न है ये बन गया टेन परसेंट। तो इस तरीके से आपको बस इन क्वेश्चंस के अंदर ये करना है, ठीक है। अब यहाँ पर फार्मूले आपको अलग-अलग तरीके से लिखे हुए हैं, लेकिन मतलब देखो सबका एक ही है, मतलब यही है कि आपको जो प्रॉफिट है वो ऊपर रखना है या लॉस है जो ऊपर रखना है, जो इन्वेस्टमेंट आपने करी है उसको नीचे रखना है, इनटू में हंड्रेड करना है। अगर हम दूसरे फार्मूले की बात करें तो यहाँ कह रहा है कि current value of investment minus total investment. भाई आपने जो इन्वेस्टमेंट करी है वो और जो करंट में आपकी इन्वेस्टमेंट हो गई है वो उन दोनों को डिफरेंस कर दो। तो उन दोनों का डिफरेंस करने पर क्या आएगा, प्रॉफिट ही तो आएगा ना। आपने एक लाख रुपए लगाया, दस हजार का प्रॉफिट आपको हो गया, यानी एक लाख दस हजार रुपये आपका अमाउंट हो गया। उसमें से जो आपने लगाया था वो कितना था, एक लाख, तो एक लाख दस हजार में से आप एक लाख माइनस कर दोगे तो दस हजार प्रॉफिट बचा। तो आना आपके पास फिर भी वही है, ठीक है, बस फार्मूला लिखने का तरीका अलग अलग है, ऐसे लिख सकते हो, ऐसे लिख सकते हो, लेकिन मतलब सबका एक ही है कि आपको प्रॉफिट या लॉस जो भी होगा वो ऊपर लिखना है, डिवाइडेड बाय जितना इन्वेस्टमेंट आपने किया वो, और परसेंटेज निकालने के लिए इनटू में कर देना है हंड्रेड। अब कुछ क्वेश्चन इसमें ऐसे आएंगे जिसमें आपको शेयर आपने परचेज किया होगा और शेयर आपने फिर बेचा भी होगा। ठीक है, अगर मैंने शेयर परचेज किया है, आगे उसको मैंने अभी सेल नहीं किया है, तो जो भी प्रॉफिट होगा मेरा वो उसका डिविडेंड होगा, जो कंपनी डिविडेंड देती है। ठीक है, मान लो मैंने कोई शेयर खरीद लिया दस हज़ार का और कंपनी ने कहा कि भाई दस परसेंट का इसको डिविडेंड आपको मिलेगा, तो दस परसेंट का डिविडेंड का मतलब मेरे को वहाँ पर एक हज़ार का फ़ायदा हो रहा है। अगर मैं उस शेयर को सेल नहीं कर रहा हूँ अभी, तो हम ये वाला फार्मूला यूज़ करेंगे कि हमें जो फायदा हो रहा है वो वन थाउजेंड का फ़ायदा हो रहा है, कितने इन्वेस्टमेंट पर, टेन थाउजेंड के इन्वेस्टमेंट पर, और इनटू में हंड्रेड कर देंगे, वो आपका प्रॉफिट आ जाएगा। लेकिन अगर मैं शेयर को सेल कर रहा हूँ, ठीक है, मैंने पहले शेयर परचेज किया साल की स्टार्टिंग में, एंड में मैंने शेयर को बेच दिया, तो उसमें जो सेलिंग प्राइस और होगा, कॉस्ट प्राइस होगा, वहां का जो डिफरेंस होगा वो भी तो आपका फायदा ही होगा ना। आपने शेयर खरीदा दस हजार का, ठीक है, आपने शेयर खरीदा दस हजार का, ये आपने इन्वेस्टमेंट कर दी, ये आपकी कॉस्ट पड़ गई। ठीक है, उसके बाद आपने डिविडेंड कमा लिया यहाँ से, आपने कंपनी ने कहा भी दस परसेंट का डिविडेंड आपको मिलेगा, आपने एक हज़ार का डिविडेंड कमा लिया, ये आपको प्रॉफिट हुआ, ये आपकी पॉकेट में आया। फिर आपने क्या करा, साल के एंड में ये शेयर जो दस हज़ार के खरीदे थे ना आपने, ये बारह हज़ार के आपने बेच दिए, सेलिंग प्राइस हो गया। तो यहां से जो ये सेलिंग प्राइस होगा, दस हज़ार का शेयर खरीदा आपने, बारह हज़ार का शेयर आपने बेच दिया, तो दो हज़ार का फायदा आपको यहाँ पर भी हो गया। तो जो नेट प्रॉफिट की हम बात कर रहे हैं कि नेट प्रॉफिट आपको कितना होगा, ये वन थाउजेंड रुपीज़ का आपको प्रॉफिट ये मिल गया एज ए डिविडेंड, प्लस जो आपने शेयर सेल किए उससे दो हज़ार का आपको प्रॉफिट यहाँ मिल गया, तो नेट प्रॉफिट आपका ये बनेगा थ्री थाउजेंड। अब ये जो नेट प्रॉफिट बनेगा इसी को आपको ऊपर रख देना है, थ्री थाउजेंड डिवाइडेड बाय कितना इन्वेस्टमेंट किया था, टेन थाउजेंड, इंटू में टेन हंड्रेड कर देंगे, तो उससे आपके पास आपका प्रॉफिट परसेंटेज निकल कर आ जाएगा। अब इसी चीज़ को ये एक फार्मूले से आपको यहाँ पर बता रहा है कि ये कह रहा है यहाँ पर डी लिखो, डी मतलब डिविडेंड, ये जो डिविडेंड था, plus P one minus P naught. P one का मतलब है current value of investment means twelve thousand minus P naught, P naught मतलब जो ओरिजिनल वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट जितनी आपने इन्वेस्टमेंट करी थी यानी टेन थाउजेंड, तो ट्वेल्व थाउजेंड माइनस टेन थाउजेंड यानी टू थाउजेंड ये आ गया, प्लस डिविडेंड हो गया वन थाउजेंड का, टोटल मिलाकर आपका प्रॉफिट बन गया थ्री थाउजेंड का। ठीक है, नीचे पी नॉट मतलब जो पैसा आपने लगाया था इनटू में हंड्रेड। तो आप ऐसे फार्मूले में लिख के कर लो या बिल्कुल सिंपल चीज़ों को समझो कि भाई आपको सीधा सीधा बात यह है कि आपको प्रॉफिट निकालना है, आपने प्रॉफिट निकाल लिया, आपने प्रॉफिट ऊपर रखना है, टोटल कॉस्ट इन्वेस्टमेंट नीचे रखनी है, इनटू में हंड्रेड कर देना है, बस ये फार्मूला लगाना है। इस पूरी एक्सरसाइज में बेसिक जो फार्मूला है वो यही है।
आपको बस प्रॉफिट निकालना है, कैसे भी करके आप निकालो, चाहे ऐसे फार्मूलों में रख के निकालो या सीधा सीधा अपना लॉजिक्स यूज करो कि भाई इस तरह से आपका ये प्रॉफिट इतना बन गया। ये बात तो आई थिंक क्लियर होगी होगी। अब दूसरी चीज़ यहाँ पर एक चीज़ और हम यहाँ पर करेंगे, जो क्वेश्चंस आएंगे आपके, इसमें कुछ डिविडेंड आएगा कि डिविडेंड आपको मिलता है कंपनी की तरफ से, ठीक है, या फिर रेट ऑफ इन, जो रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट, ये दो चीज़ हम यहाँ पर निकालेंगे जो परसेंटेज में होंगी। तो जब आप डिविडेंड की बात करोगे तो डिविडेंड हमेशा कंपनी का जो शेयर होगा उसकी फेस वैल्यू पर मिलेगा, ये चीज़ ध्यान रखना। डिविडेंड आपको हमेशा कंपनी की जो शेयर होगा उसकी फेस वैल्यू पर आपको, फेस वैल्यू, डिविडेंड हमेशा इसी पर काउंट होगा। फेस वैल्यू का मतलब क्या है कि कंपनी जो अपना शेयर इश्यू करती है वो कितने प्राइस पर इश्यू करती है। कंपनी ने कहा कि मेरा शेयर सौ रुपये का है, तो कंपनी जो भी डिविडेंड देगी आपको वो हमेशा हंड्रेड रुपीज़ के ऊपर ही देगी, कितना परसेंटेज उसका बनेगा उसके हिसाब से वो हमेशा फेस वैल्यू पर ही काउंट करेगी। अब वो शेयर मार्केट में कितने में अवेलेबल है डजेंट मैटर, मार्केट में वो शेयर महंगा है सस्ता है उससे कंपनी को कोई मतलब नहीं, डिविडेंड हमेशा कंपनी उसकी फेस वैल्यू पर ही आपको देगी, ठीक है। अब दूसरी बात आती है रिटर्न। रिटर्न हम किस पर निकालेंगे? रिटर्न का मतलब होता है कि हमने जो इन्वेस्टमेंट किया है, हमने जो पैसा लगाया उस पर हमें क्या फायदा हो रहा है, दैट इज कॉल्ड रिटर्न। तो हम क्या करेंगे, हम इन्वेस्ट हमेशा फेस वैल्यू पर तो नहीं करेंगे। अगर कंपनी का शेयर हमें मार्केट में महंगा मिल रहा है, हमें खरीदना है, मान लो सौ रुपये का शेयर हमें एक सौ बीस में मिल रहा है, तो इसका मतलब मैंने तो एक सौ बीस रुपये लगाए ना, मैंने एक सौ बीस रुपये लगाए तो रिटर्न जो मुझे मिलेगा वो एक सौ बीस के हिसाब से काउंट होगा, ना कि हंड्रेड के हिसाब से। तो यानी जो रिटर्न आपको हमेशा काउंट करना है वो मार्केट वैल्यू पर काउंट करना है। डिविडेंड हमेशा फेस वैल्यू पे करना है, रिटर्न हमेशा मार्केट वैल्यू पे करना है। बस ये दो चीज़ याद रखनी है। इसके अलावा जो प्रॉफिट और लॉस वाला फार्मूला बताया था वो करना है। बाकी इस एक्सरसाइज में आपको कुछ भी नहीं है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। अभी हम क्वेश्चन करेंगे तो आप कहोगे यार बड़े आराम से सर क्वेश्चन हो रहे हैं, इनमें तो कुछ है ही नहीं, ठीक है। चलिए ये देखो, ये एक्सरसाइज आ गई हमारी 13.1। अब यहाँ पर कहता है कि ये person, a person invested rupees ten thousand in ten percent rupees hundred share of a company. इसका मतलब क्या है इस लाइन का कि एक कंपनी, एक आदमी ने दस हज़ार रुपये इन्वेस्ट किए, ठीक है, टेन थाउजेंड इन्वेस्टमेंट किए, यानी उसकी जो टोटल इन्वेस्टमेंट है ये आ गई रुपीज़ टेन थाउजेंड। अब उसने क्या करा, एक कंपनी का जो शेयर था सौ रुपये का वो खरीदे, और ये टेन परसेंट, इसका मतलब क्या है कि कंपनी इस सौ रुपये पर टेन परसेंट का डिविडेंड दे रही है। तो फेस वैल्यू क्या है इसकी शेयर की, फेस वैल्यू है हंड्रेड रुपीज़ और इस पर कंपनी डिविडेंड आपको दे रही है टेन परसेंट। ठीक है, अब ये कहता है कि जो शेयर है कंपनी का हंड्रेड रुपीज़ का available at a premium of rupees twenty five, यानी जो शेयर हंड्रेड रुपीज़ का है कंपनी का, ये मार्केट में पच्चीस रुपये ट्वेंटी फाइव रुपीज़ के प्रीमियम पर अवेलेबल है। दैट मीन्स शेयर हमें महंगा मिल रहा है, सस्ता नहीं मिल रहा। तो मार्केट वैल्यू क्या हुई शेयर की? मार्केट वैल्यू होगी हंड्रेड प्लस ट्वेंटी फाइव, यानी हमें जो शेयर मिल रहा है वो वन ट्वेंटी फाइव का मिल रहा है। अब जब हम उसमें मार्केट के अंदर इन्वेस्ट करेंगे तो अब कंपनी का शेयर सौ रुपये का था, उससे हमें कोई मतलब नहीं है, हमें तो मार्केट में इतने का मिल रहा है ना, तो हमें तो इतने का परचेज करना पड़ेगा। अब परचेज करने के लिए मेरे पास टोटल इन्वेस्टमेंट कितनी है, टेन थाउजेंड है, तो मुझे इससे कितने शेयर मिलेंगे, नंबर ऑफ शेयर निकाल लो। टोटल इन्वेस्टमेंट टेन थाउजेंड की है और एक शेयर मुझे वन ट्वेंटी फाइव का पड़ रहा है, तो ट्वेंटी फाइव से कैंसिल कर लो, एट्टी शेयर आ गए। यानी मैंने वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़ के हिसाब से एट्टी शेयर मार्केट से परचेज कर लिए। तो ये सारी ट्रांजैक्शन समझ में आ गई। अब हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है रेट ऑफ रिटर्न। हमें फ़ायदा कितना हो रहा है, फ़ायदा हमें किस पर मिलेगा, फ़ायदा तो हमें डिविडेंड पर मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर शेयर को हम आगे सेल तो कर ही नहीं रहे, ऐसा तो कुछ नहीं दिया हुआ। तो डिविडेंड कितना होगा, अब डिविडेंड निकालो। अब डिविडेंड मैंने आपको क्या बताया था, डिविडेंड हमेशा काउंट होगा फेस वैल्यू पर। फेस वैल्यू कितनी है, फेस वैल्यू है हंड्रेड रुपीज़। डिविडेंड कंपनी कितना पे कर रही है, टेन परसेंट, इंटू में टेन परसेंट कर देंगे। ये तो एक शेयर का हो गया ना डिविडेंड। हमारे पास शेयर हैं कितने, हमारे पास शेयर है एट्टी, तो इंटू में एट्टी और कर दो। हंड्रेड रुपीज़ फेस वैल्यू है, उस पर मुझे टेन परसेंट का डिविडेंड मिल रहा है, ये एक शेयर की वैल्यू हो गई। और मेरे पास शेयर एट्टी है तो मैं एट्टी से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो टोटल डिविडेंड आ जाएगा मेरे पास एट हंड्रेड रुपीज़ का। यानी मैंने इन्वेस्टमेंट करी थी टेन थाउजेंड की, इस पर मुझे प्रॉफिट हो गया एट हंड्रेड का, तो मेरा जो रेट ऑफ रिटर्न बनेगा वो कितना बनेगा, रेट ऑफ रिटर्न, ऊपर हमने प्रॉफिट रखना है, नीचे इन्वेस्टमेंट रखनी है, इनटू में हंड्रेड करना है, तो सीधा सीधा एट परसेंट का मेरा रिटर्न आ गया कि इस पूरी ट्रांजैक्शन ट्रांजैक्शन पर मुझे एट परसेंट का प्रॉफिट होने वाला है। इसी क्वेश्चन की तरह ही आपको नेक्स्ट क्वेश्चन करना है। यहाँ पर कहता है कि ये मैन इन्वेस्ट रुपीज़ twenty two thousand five hundred, तो ये आपके पास टोटल इन्वेस्टमेंट आ गई।
22,500 in rupees 50 share, 50 rupees का शेयर है, फेस वैल्यू क्या है rupees 50, available at 10% discount. अब यहाँ पर जो मार्केट वैल्यू है उसकी 10% डिस्काउंट पर अवेलेबल है, तो मार्केट वैल्यू क्या बनेगी, जो 50 रुपीज़ का शेयर है, डिस्काउंट का मतलब होगा माइनस, कितना माइनस करना है आपको 10%, किसका 10%, 50 का, 10% ऑफ 50, इतना आपको कम कर देना है। ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा 10% ऑफ 50, यानी 5 रुपीज़ कम हो गया। तो शेयर की जो मार्केट वैल्यू है वो आपको 45 रुपीज़ की पड़ रही है, यानी एक शेयर आपको सस्ता मिल रहा है। ठीक है, अब कह रहा है कि if the dividend paid by the company is 12%, dividend company कितना दे रही है, 12% का दे रही है। तो पहले तो आप निकाल लो कि आपने शेयर कितने परचेज कर लिए, नंबर ऑफ शेयर। तो आपने जो टोटल इन्वेस्टमेंट करनी है वो करनी है 22500 और एक शेयर आपको पड़ रहा है 45 का, तो 9 से इसे कैंसिल कर देते हैं, तो आपके पास कंपनी के 500 शेयर्स आ गए। अब आप निकालो डिविडेंड आपको कितना मिल रहा है, तो डिविडेंड आपको मिल रहा है कितना, डिविडेंड हमें मिल रहा है, फेस वैल्यू है 50 रुपीज़, डिविडेंड कंपनी कितना पे कर रही है 12%, और कितने नंबर ऑफ शेयर है 500, कैंसिल कर दो 5 से, तो 5 5 जा 25, 25 2 जा 50, और 25 प्लस में 5 यानी 30, तो 3000 नंबर ऑफ शेयर मेरे पास आ गए और 3000 का मेरे को डिविडेंड मिल गया। तो रेट ऑफ रिटर्न कितना बना, रेट ऑफ रिटर्न 3000 का प्रॉफिट हुआ ऑन 22,500 रुपीज़ इंटू 100। कैंसिल करो 5 से 25 से कैंसिल कर लेते हैं, 9 पे चला जाएगा, 25 1 जा 25, 25 2 जा 50, फिर 3 से कैंसिल कर लो तो 40 अपॉन 3, 40 अपॉन 3 को अगर आप मिक्स फ्रैक्शन में लिखोगे तो आ जाएगा कितना, 13 एंड 1/3%। इतना हमें इस पर प्रॉफिट हो रहा है, 13 एंड 1/3। उसके बाद आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये जो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखे हैं इसमें से एक क्वेश्चन आपका एग्जाम के अंदर आया हुआ है, बोर्ड एग्जाम के अंदर।
इसके अंदर क्या कहता है कि person invested rupees two lakh in a fund for one year, at the end of the year the investment was worth rupees this. अब यहाँ पर कुछ ऐसा डिविडेंड विविडेंड कुछ पंगा नहीं है, सीधा सीधा कह रखा है कि भाई आपने आ, साल के स्टार्टिंग में टू लाख रुपीज इन्वेस्ट किया, साल के एंड में आपकी जो इन्वेस्टमेंट है वो टू लाख सिक्सटीन थाउजेंड हो गई। तो सीधा सीधा हमें क्या करना है, प्रॉफिट निकाल लेना है कि भाई टोटल मिलाकर आपको गेन हो कितना रहा है। तो टू लाख सिक्सटीन थाउजेंड आपकी करंट वैल्यू बन गई है, उसमें से टू लाख माइनस कर दोगे आप तो सिक्सटीन थाउजेंड का आपको प्रॉफिट हो गया। सीधी सी बात ये हो गई। तो रेट ऑफ रिटर्न कितना बन गया, रेट ऑफ रिटर्न आ गया sixteen thousand divided by two lakh आपने इन्वेस्ट किए थे इन टू में हंड्रेड। तो तीन जीरो ये कैंसिल, दो जीरो ये कैंसिल, टू से ये कैंसिल हो जाएगा, यानी एट परसेंट का रिटर्न आ गया। तो जब आपको क्वेश्चन ऐसा दे रखा हो जिसमें कोई डिविडेंड, फेस वैल्यू, इस वैल्यू नहीं है, तो सीधा ये देखोगे आपने कितना पैसा लगाया था, कितना हो गया, उन दोनों का डिफरेंस निकालो, प्रॉफिट या लॉस जो भी होगा वो निकल जाएगा और आपका परसेंटेज निकल जाएगा। यहाँ पर भी देखो ऐसे ही कहते हैं कि Mitul invested rupees three lakh fifty thousand in a fund, at the end of the year the value of the fund is rupees four lakh thirty seven thousand five hundred. तो इसमें से इसको माइनस करना, माइनस करके फिर इसी तरीके से परसेंटेज निकाल देना, आंसर आपका निकल जाएगा। ट्वेंटी फाइव परसेंट इसका आंसर होना चाहिए। चेक कर लेना एक बार, नहीं आए तो मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना कि कैसे करना है ये, ठीक है। उसके बाद आते हैं हम क्वेश्चन नंबर फाइव पर। अब फाइव में कहता है कि Salman invest sum of money in rupees fifty share paying ten percent dividend quoted at twenty percent discount. If his annual dividend is rupees six hundred, calculate his rate of return from the investment. Investment यहाँ पर हमें नहीं दी हुई है, ठीक है, इन्वेस्टमेंट नहीं दी है, बाकी सारी चीज़ें दे रखी हैं। तो इन्वेस्टमेंट हम मान लेते हैं कि let total investment be rupees X. अब जो फेस वैल्यू है शेयर की वो कितनी है, फिफ्टी रुपीज़ का शेयर है, और कैसे अवेलेबल है वो, टेन परसेंट का डिविडेंड मिल रहा है, quoted at twenty percent discount, twenty percent का डिस्काउंट हमें इस पर मिल रहा है। तो डिस्काउंट कितना है, ट्वेंटी परसेंट, किसका ट्वेंटी परसेंट, फेस वैल्यू का, तो कितना बनेगा ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड इंटू में फिफ्टी, यानी दस रुपये का आपको डिस्काउंट मिल रहा है, दस रुपये आपको सस्ता मिल रहा है शेयर। तो शेयर की मार्केट वैल्यू कितनी आ गई, fifty minus ten, forty rupees का शेयर हमें मिल रहा है, जिस पर कंपनी आपको डिविडेंड पे कर रही है कितना, टेन परसेंट का। अब dividend in term of rupees कितना है, सिक्स हंड्रेड का है, ठीक है, और six hundred. In term of percentage देखेंगे तो टेन परसेंट है, ठीक है, इन टर्म ऑफ रुपीज़ देखेंगे तो सिक्स हंड्रेड का आपको डिविडेंड मिल रहा है। अब हमारे पास यहाँ पर नंबर ऑफ शेयर्स निकालने के लिए इन्वेस्टमेंट नहीं दे रखी थी टोटल, लेकिन हमने एज्यूम कर रखी है कि इन्वेस्टमेंट हमारी एक्स है, तो नंबर ऑफ शेयर कितने हो गए, नंबर ऑफ शेयर निकालने के लिए total investment divided by cost of each share, तो कॉस्ट ऑफ शेयर कितनी है, फोर्टी रुपीज़। ये हमारे पास नंबर ऑफ शेयर है। अब जो डिविडेंड हम निकालते हैं तो डिविडेंड का फार्मूला हम क्या रखते हैं भाई, dividend equals to face value into dividend percentage into number of share. ये फार्मूला रख के हम निकालते हैं डिविडेंड कितना बन रहा है। तो अब इनमें से आपको डिविडेंड दे रखा है इसने in term of rupees six hundred है, फेस वैल्यू फिफ्टी रुपीज़ है, डिविडेंड परसेंटेज में टेन परसेंट है, नंबर ऑफ शेयर आपके पास है एक्स अपॉन फोर्टी। तो यहाँ से आपको टोटल इन्वेस्टमेंट मिल जाएगी, आपने इन्वेस्ट करा कितना है। यहाँ से देखो जो जो कैंसिल हो जाए, ये दो जीरो कैंसिल इससे, फाइव से ये कैंसिल, एट को यहाँ मल्टीप्लाई कर दो, एक्स आ जाएगा फोर्टी एट हंड्रेड। यानी आपने इतनी इन्वेस्टमेंट करी थी और आपको प्रॉफिट कितना हो रहा है, डिविडेंड आपको मिल रहा है सिक्स हंड्रेड का, तो रेट ऑफ रिटर्न कितना बन गया, six hundred divided by forty eight hundred और इनटू में हंड्रेड। तो ट्वेंटी फाइव को टू से डिवाइड करेंगे तो ट्वेल्व एंड हाफ परसेंट इतना रिटर्न आपका बन रहा है, ठीक है। उसके बाद जिसको स्क्रीनशॉट लेने हो, कुछ बच्चों की कंप्लेंट रहती है सर स्क्रीनशॉट लेने का टाइम नहीं देते, तो या जिसको लेना है ना स्क्रीनशॉट ले लो अच्छे से। उसके बाद आते हैं हम क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में भी आपको लगभग लगभग वही सारी चीज़ें दे रखी है, तो इसको आप आराम से कर सकते हो कि मैंने invested sum of money rupees hundred share paying fifteen percent dividend quoted at twenty percent premium, if his annual dividend is this, calculate the rate of return. बिल्कुल पिछले वाले क्वेश्चन की तरह, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की तरह करना है। और इसका आंसर मैं आपको बता देता हूँ, इसका आंसर भी सेम ही आएगा ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट। जो फिफ्थ का आंसर आया था वही इसका भी आंसर आएगा। तो इसको आप ट्राई करेंगे एक बार, अगर नहीं निकलता तो फिर आप मुझे बताएंगे कमेंट बॉक्स में कि आपको प्रॉब्लम इसमें क्या आ रही है। क्वेश्चन नंबर सेवन देखो, सेवन में कहता है कि मिस्टर सत्येंद्र होल्ड फिफ्टीन हंड्रेड, मिस्टर सत्येंद्र के पास फिफ्टीन हंड्रेड नंबर ऑफ शेयर है। तो यहाँ ऑलरेडी आपको नंबर ऑफ शेयर दे दिए, नंबर ऑफ शेयर है fifteen hundred, rupees hundred share of a company, face value rupees hundred, paying fifteen percent dividend annually quoted at thirty percent premium. तो प्रीमियम कितना है इस पर, मतलब कितना महंगा मिल रहा है, थर्टी परसेंट।
Thirty percent of hundred rupees मतलब थर्टी रुपीज़ ही हो गया सीधा सीधा। तो मार्केट वैल्यू कितनी बनेगी इसकी? हंड्रेड रुपीज़ की फेस वैल्यू थी, थर्टी रुपीज़ प्रीमियम है, यानी वन थर्टी रुपीज़ का ये शेयर आपको मिल रहा है। ठीक है, अब आपने नंबर ऑफ शेयर कितने परचेज कर रखे हैं? फिफ्टीन हंड्रेड। तो यहाँ से आपकी जो कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट है, आपने कितना पैसा लगाया वो निकल जाएगा, वो आपको दे नहीं रखा। तो टोटल इन्वेस्टमेंट कितनी हो गई? आपने शेयर परचेज कर रखे हैं फिफ्टीन हंड्रेड, एक शेयर आपको पड़ा था वन थर्टी रुपीज़ का, तो थर्टीन फाइव ज़ा सिक्सटी फाइव, थर्टीन और सिक्स नाइनटीन, इतना आपने टोटल इन्वेस्टमेंट इसमें करा है। ठीक है, अब डिविडेंड आपको कितना मिल रहा है in term of percentage? Dividend कह रहा है फिफ्टीन परसेंट दे रही है कंपनी। तो अब डिविडेंड अब इन टर्म ऑफ रुपीज़ अगर हम निकालें तो कितना बनता है? फेस वैल्यू है हंड्रेड रुपीज़, इस पर आपको फिफ्टीन परसेंट का डिविडेंड मिल रहा है, इनटू में नंबर ऑफ शेयर कितने आपके पास? नंबर ऑफ शेयर है हमारे पास फिफ्टीन हंड्रेड, इतना आपको डिविडेंड मिल रहा है, मतलब इतना आपका प्रॉफिट हो रहा है। तो आपका रेट ऑफ रिटर्न कितना बन जाएगा? Two two five zero zero divided by one nine five zero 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 into hundred. तो दो जीरो ये कैंसिल, एक जीरो ये कैंसिल, फाइव से कैंसिल करो, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, फाइव से इसको करोगे, थ्री से कर लो, वन फिफ्टी को थर्टीन से डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा आपके पास थर्टीन वन ज़ा थर्टीन, फिर टू बचेगा, थर्टीन वन ज़ा थर्टीन, फिर बचेगा सेवन, तो डेसिमल में निकाल दो या मिक्स फ्रैक्शन में छोड़ दो, eleven and seven by thirteen, ये आपका इसमें नेट प्रॉफिट आ जाएगा, यानी रेट ऑफ रिटर्न आ जाएगा। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहता है कि rupees hundred share of a company are sold at a discount of rupees twenty. Company का जो शेयर है सौ रुपये का, यानी फेस वैल्यू कितनी है? हंड्रेड रुपीज़। अब वो मार्केट में कितने में अवेलेबल है? एट्टी रुपीज़ में अवेलेबल है। ठीक है, यहाँ सीधा सीधा आपको दे रखा है, डिस्काउंट दे रखा है, तो हंड्रेड में से ट्वेंटी माइनस कर देंगे, आपके पास एट्टी आ जाएगा। तो मार्केट वैल्यू उसकी एट्टी है, यानी सौ रुपये का शेयर कंपनी ने लॉन्च किया, लेकिन वो मार्केट में अवेलेबल है आपको एट्टी रुपीज़ का। If the return on the investment is fifteen percent, जो रिटर्न जो मैं इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ उस पर मुझे फिफ्टीन परसेंट का फ़ायदा हो रहा है, यानी जो रेट ऑफ रिटर्न है ये कितना है? फिफ्टीन परसेंट है। तो find the rate of dividend declared, तो कंपनी जो डिविडेंड दे रही है, कंपनी जो डिविडेंड डिक्लेयर कर रखा है कंपनी ने, वो डिविडेंड कितना है। तो यहाँ जो रेट ऑफ रिटर्न आपको दे रखा है ये किस पर दे रखा है? रेट ऑफ रिटर्न मैंने आपको जैसा बताया कि रेट ऑफ रिटर्न लगेगा हमेशा मार्केट वैल्यू पर।
तो अगर मैंने एट्टी रुपीज़ का शेयर खरीदा है तो उस पर मुझे पंद्रह परसेंट का रिटर्न मिल रहा है। तो रिटर्न मेरा कितना बना, एट्टी रुपीज़ के हिसाब से फिफ्टीन परसेंट निकालेंगे तो यानी मुझे ट्वेल्व रुपीज़ का फ़ायदा हो रहा है। यानी अगर मैं एटी रुपीज़ लगा रहा हूँ शेयर को परचेज करने में तो मेरे को ट्वेल्व रुपीज़ का फ़ायदा हो रहा है, मतलब मुझे ट्वेल्व रुपीज़ का डिविडेंड मिल रहा है। सीधी सी बात ये हुई। अब ये जो डिविडेंड कंपनी दे रही है, कंपनी क्या देगी, कंपनी एटी रुपीज़ के ऊपर तो नहीं देगी ना, कंपनी तो हंड्रेड रुपीज़ के ऊपर देगी डिविडेंड। तो डिविडेंड जो मेरे को ये जो फ़ायदा हो रहा है, ये फ़ायदा क्या है, ये डिविडेंड ही तो है ना, और कोई फ़ायदा तो यहाँ पर अभी है नहीं। यहाँ मैं शेयर को भाई, अ, सेल परचेज तो कर नहीं रहा, मैंने शेयर खरीदा था, शेयर खरीदा मैंने एटी रुपीज़ का, जिस पर मुझे ट्वेल्व रुपीज़ का फ़ायदा हुआ। तो ट्वेल्व रुपीज़ मुझे किसने दिया, कंपनी ने दिया। कंपनी क्या देती है, डिविडेंड देती है। तो ये डिविडेंड है रुपीज़ ट्वेल्व का। अब dividend in term of percentage कितना बनेगा, डिविडेंड मुझे ट्वेल्व रुपीज़ का मिल रहा है, कंपनी कह रही है भाई हम तो जो फेस वैल्यू उस पर देंगे, तो परसेंटेज निकालने के लिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो, यानी कंपनी के हिसाब से ट्वेल्व परसेंट का उसका डिविडेंड होगा, जो कि मार्केट के हिसाब से मुझे फिफ्टीन परसेंट का रिटर्न होगा। ठीक है, तो जब भी डिविडेंड निकालना है हमेशा फेस वैल्यू पर, रिटर्न निकालना है हमेशा मार्केट वैल्यू पर। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहता है कि company declared a dividend of fourteen percent, find the market value of rupees fifty share. Fifty rupees का शेयर है, फिफ्टी रुपीज़ का शेयर है, ठीक है, और कंपनी इस पर डिविडेंड दे रही है फोर्टीन परसेंट। तो डिविडेंड कितना दे रही है कंपनी, यानी कंपनी कितना प्रॉफिट हमें दे रही है, फोर्टीन परसेंट, फिफ्टी का फोर्टीन परसेंट निकाल लो, यानी कंपनी ने कहा कि हम आपको पचास रुपये के शेयर पर सेवन रुपीज़ का प्रॉफिट देंगे। अब जो शेयर है, return on the investment was ten percent. अब जो मेरा रिटर्न है इन्वेस्टमेंट पर वो मुझे टेन परसेंट पड़ रहा है, तो मार्केट वैल्यू अभी नहीं दे रखी ना, वो मार्केट वैल्यू हमें निकालनी है। ठीक है, फाइंड द मार्केट वैल्यू वो निकालनी है। तो मार्केट वैल्यू मान लेते हैं कि भाई एक्स है, let market value be rupees X. अब जो ये रेट ऑफ रिटर्न है इन्वेस्टमेंट पर, रेट ऑफ रिटर्न जो टेन परसेंट है ये किस पर मिलेगा, ये मार्केट वैल्यू पर तो मिलेगा ना मुझे। तो एक्स का, एक्स का टेन परसेंट अगर हम निकालेंगे तो ये किसके बराबर है, इस सेवन रुपीज़ के बराबर दिया हुआ है। यहाँ से इसको कैंसिल कर दो, इसको इधर ले जाओ, एक्स की वैल्यू आ जाएगी सेवेंटी, यानी जो मार्केट वैल्यू है शेयर की वो सेवेंटी रुपीज़ है।
उसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में कहता है कि Mrs Gupta invested rupees sixteen thousand five hundred on rupees hundred share at a premium of rupees ten paying fifteen percent dividend. At the end of the year she sells the share at a premium rupees twenty. अब यहाँ पर आपने सेल, शेयर का सेल परचेज किया, तो सेल परचेज किया तो उसके हिसाब से भी हम प्रॉफिट देखेंगे, लेकिन जो स्टार्टिंग वाला है वो प्रॉफिट आपको वैसे ही काउंट करना है जैसे हमने स्टार्टिंग वाले क्वेश्चन में किया कि हमने कितना इन्वेस्ट किया मिसेस गुप्ता ने 16,500, जो टोटल इन्वेस्टमेंट है, टोटल इन्वेस्टमेंट होगी rupees sixteen thousand five hundred. Face value share की हंड्रेड रुपीज़ थी, कितने में उसने परचेज किया at a premium of rupees ten, दस रुपये महंगा परचेज किया, तो मार्केट वैल्यू कितनी थी वन टेन। अब निकाल लेते हैं कि नंबर ऑफ शेयर हमारे पास कितने हैं, तो number of share total investment हमने इतनी करी है और एक शेयर हमें इतने का पड़ा है, तो 150 नंबर ऑफ शेयर आपके पास परचेज हो गई। अब हमें निकालना है डिविडेंड, तो डिविडेंड जैसे हम पहले निकालते आ रहे हैं कंपनी पर किस पर देगी, फेस वैल्यू पर देगी। हंड्रेड रुपीज़ की फेस वैल्यू है, डिविडेंड कितना है फिफ्टीन परसेंट है, नंबर ऑफ शेयर कितना है वन फिफ्टी है, इससे कैंसिल करो टू टू फाइव ज़ीरो, यानी ये आपका डिविडेंड आ गया, डिविडेंड वाला प्रॉफिट आ गया, जो कंपनी आपको डिविडेंड देगी ये वो वाला प्रॉफिट आ गया। अब उसके बाद क्या हो रहा है कि आपने साल के एंड में शेयर जो है ना वो सेल कर दिए, कितने प्रीमियम पर, ट्वेंटी रुपीज़ के प्रीमियम पर, तो सेलिंग प्राइस ऑफ शेयर कितना हो गया। अब ट्वेंटी रुपीज़ प्रीमियम का मतलब है आपने खरीदा था एक सौ दस का, तो प्रीमियम ट्वेंटी का मतलब ये नहीं कि आपने मार्केट वैल्यू में ऐड करना है, अपनी जो मार्केट वैल्यू उसमें ऐड करना है, उसमें नहीं करना। प्रीमियम जब भी दे रखा होगा वो हमेशा फेस वैल्यू पर ही काउंट करना है। तो सौ रुपये का जो शेयर था वो आपने बीस रुपये प्रीमियम पर बेचा, यानी आपने ट्वेंटी रुपीज़ के शेयर बेच दिए, ठीक है। वन ट्वेंटी के शेयर आपने बेचे, सेल वैल्यू आपको कितनी मिल गई, आपने एक शेयर वन ट्वेंटी का बेचा और आपके पास कितने शेयर थे, वन फिफ्टी शेयर थे, तो आपने टोटल मिलाकर एटीन थाउजेंड के शेयर सेल कर दिए। तो यहाँ से आपको प्रॉफिट कितना हुआ, आपने एटीन थाउजेंड के शेयर सेल किए, आपने खरीदे कितने थे, आपने तो खरीदे थे सिक्सटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के, तो आपको रुपीज़ फिफ्टीन हंड्रेड का प्रॉफिट यहाँ पर हो गया। तो ये जो आपने कमाया ये भी आपका प्रॉफिट है, ये जो कंपनी से आपने कमाया ये भी आपका प्रॉफिट है, तो जो नेट प्रॉफिट है आपका वो क्या बना, टू टू फाइव ज़ीरो में वन फाइव ज़ीरो ज़ीरो ऐड कर दो तो ज़ीरो फाइव सेवन थ्री, ये आपका नेट प्रॉफिट आ गया। तो प्रॉफिट परसेंटेज यानी रेट ऑफ रिटर्न कितना आ गया, three seven five zero divided by, आपने लगाया कितना था स्टार्टिंग में, ये लगाया था, तो sixteen thousand five hundred into hundred, पाँच से इसे कैंसिल करो, तीन से और कैंसिल हो जाएगा, तीन से कैंसिल करने के बाद आ जाएगा पच्चीस से पचहत्तर और यहाँ आ जाएगा ग्यारह, ग्यारह से इसको डिवाइड करोगे इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू, बचेगा यहाँ पर थ्री, इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू, फिर बचेगा eight, twenty two and eight by eleven percent, इतना आपका इस पर रेट ऑफ रिटर्न आ जाएगा। उसके बाद जो ये लास्ट क्वेश्चन है हमारे पास, ये भी इसी तरीके से आपको करना है। यहाँ पर भी मिस्टर वर्मा ने इन्वेस्ट किया एटीन थाउजेंड, ठीक है, ये टोटल इन्वेस्टमेंट हो गई रुपीज़ एटीन थाउजेंड और हंड्रेड रुपीज़ का शेयर था, आपने ट्वेंटी फाइव डिस्काउंट पर परचेज़ किया, यानी मार्केट वैल्यू कितनी हो जाएगी हंड्रेड माइनस ट्वेंटी फाइव, यानी सेवेंटी फाइव का आपने शेयर परचेज़ किया। तो कितने शेयर आपने परचेज़ कर लिए, नंबर ऑफ शेयर निकालो, total investment divided by cost of each investment. Twenty five से कैंसिल करते हैं, ट्वेंटी फाइव सिक्स ज़ा वन फिफ्टी, तो कितना बचेगा, नहीं ट्वेंटी फाइव सेवन आ जाएगा वन सेवेंटी फाइव, ठीक है, आपके पास बचेगा फाइव, ट्वेंटी फाइव टू ज़ा फिफ्टी, तीन से आप इसको कैंसिल कर दो तो आपके पास आ जाएंगे टू फोर्टी शेयर्स। ठीक है, अब ये टू फोर्टी शेयर्स के हिसाब से आप डिविडेंड निकालोगे, डिविडेंड फेस वैल्यू पर मिलेगा, कितना डिविडेंड है, ट्वेल्व परसेंट डिविडेंड है into total number of share, तो इतना आपका आ गया यहाँ पर डिविडेंड। उसके बाद फिर आपने क्या करा, एट द एंड आपने शेयर्स जो है वो सेल कर दिए डिस्काउंट पर, टेन रुपीज़ के डिस्काउंट पर। तो सेल वैल्यू कितनी आएगी आपकी, सेलिंग प्राइस ऑफ शेयर निकाल लो पहले, तो जो फेस वैल्यू के हिसाब से सौ रुपये का शेयर था, आपने दस रुपये डिस्काउंट पर सेल करा, यानी आपने नाइन्टी रुपीज़ का शेयर सेल किया। तो सेल वैल्यू कितनी मिली? नाइन्टी रुपीज़ का आपने शेयर किया, शेयर आपके पास थे कितने? टू फोर्टी शेयर्स थे। तो ये आपकी सेल वैल्यू आ गई। तो यहाँ से आपने प्रॉफिट कितना अर्न किया? प्रॉफिट किया टू वन सिक्स ज़ीरो ज़ीरो में से एटीन थाउजेंड माइनस कर देंगे तो three one six three three thousand six hundred का आपने जो प्रॉफिट है यहाँ पर ये अर्न किया। तो ये भी आपका प्रॉफिट हो गया, ठीक है, ये भी प्रॉफिट हो गया। तो नेट प्रॉफिट कितना बन गया? टू एट एट ज़ीरो में थ्री सिक्स ज़ीरो ज़ीरो ऐड कर दो तो आ जाएगा ज़ीरो एट फोर्टीन और सिक्स। ये आपका नेट प्रॉफिट हुआ। तो इसके हिसाब से रेट ऑफ रिटर्न निकालते हैं हम, six four eight zero divided by कितना इन्वेस्टमेंट किया था, एटीन थाउजेंड का इंटू हंड्रेड। तो ये कैंसिल, ये इससे कैंसिल, सिक्स से काट लो, सिक्स थ्री जा एटीन, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स एट जा फोर्टी एट, थ्री से इसको काटेंगे तो थ्री थ्री जा नाइन और थ्री सिक्स जा एटीन। थर्टी सिक्स परसेंट का आपको यहाँ पर प्रॉफिट हो रहा है। तो ये हमारा इसका रेट ऑफ रिटर्न निकल गया। आई होप आपको क्वेश्चन सारे समझ में आ गए होंगे किस तरीके से क्वेश्चन करने। आ, फिर भी कहीं पर कोई डाउट होता है, कोई क्वेरी होती है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। कोशिश करूंगा कि आपकी हर एक क्वेरी का आपको सोल्यूशन प्रोवाइड कर सकें। तो आज के इस क्लास में इतना ही। Thanks all of you.
Jungle.